So hello everyone guys, Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे आप सभी लोग गाइस? I hope आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ full moon blessings के ऊपर। ओके, full moon आपकी लाइफ में कौन सी खुशियाँ लेके आ रहा है ये, ओके, कौन से चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं इस full moon के बाद अपनी लाइफ में, या होने स्टार्ट हो गए होंगे, है ना। कौन सी ब्लेसिंग, सरप्राइजेस गाइस आज के दिन अगर किसी ने बुक करवानी है रीडिंग तो करवा लो। एंड वैसे भी गाइस आज श्राद्ध स्टार्ट है, है ना। सो आज के दिन आपके एंसेस्टर्स के स्टार्ट हो चुके हैं, तो दो अक्टूबर तक ये दिन चलेंगे, तो it's okay okay. बहुत अच्छे दिन हैं, तो आप इनको मतलब एक तरह से मतलब शुभ कार्य नहीं करना, बट हाँ अपने लिए जो आपको लगता है कि यस आप अपनी मेडिटेशन कर सकते हो, उनको याद कर सकते हो, अपने एंसेस्टर्स को पॉजिटिव एनर्जी सेंड कर सकते हो, सो that वो आपको ब्लेसिंग सेंड कर पाए, है ना। सो यस गाइज, यहाँ पे सन कार्ड है, सन फर्स्ट पाइल है, और अगर आपके नेम के इनिशियल्स अगर इनमें से हैं तो आप अपने लिए फर्स्ट पाइल पिक कर लीजिए। सेकेंड पाइल गाइस, यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स कार्ड है, और अगर आपके नेम के इनिशियल इनमें से है तो आप सेकंड पाइल पिक कर लोगे। दोनों ही पाइल्स आपके सामने हैं, आप पॉज करके जूम आउट करके अपनी पाइल को देख सकते हो अच्छे से। बाकी मैंने Choose a Pile करके दोनों ही कार्ड्स का छोटा सा क्लिप लगाया होता है बीच में ही, ओके, सो आप उसको भी देख लिया करो। एनीवेज गाइस, अगर आप न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर देना। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं गाइस आपकी रीडिंग को फर्स्ट पाइल से। सो फर्स्ट पाइल गाइस, अगर आपके नेम के initial V Z F O J E M S H Q U Y W में से आते तो फर्स्ट पाइल आपके लिए ही थी, ओके। या आपने फोर ऑफ वॉन्ड्स कार्ड को पिक किया हुआ है तो of course, sorry four of wands बोल रही हूँ, I think आपको सेकंड पाइल देखने की ज़रूरत है शायद, है ना। सो, यहाँ पे सन कार्ड है आपके लिए सबसे पहले तो सन कार्ड, ओके। तो सबसे पहले तो गाइज ये जो full moon है आपकी लाइफ में जो ओवरऑल एनर्जीज है वो खुशियाँ लेके आ रहे हैं, ठीक है। ओवरऑल हैप्पीनेस की एनर्जीज आपकी लाइफ में आ रही हैं। अगर आप आपकी लाइफ में अंधेरा छाया हुआ था, ठीक है, आपकी लाइफ में आ, कुछ गलत हो रहा था, ठीक है, आपके साथ, या आपको लग रहा था इस आपके साथ कुछ गलत हो सकता है, होने वाला है, तो आप उस सिचुएशन से बाहर आ रहे हो। अब आपके साथ अच्छा ही अच्छा हो रहा है ना। आपको सो आप अगर नेगेटिविटी की तरफ जा रहे थे बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो अब आपकी लाइफ में full moon गाइस आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स लेके आ रहा है, हैप्पीनेस लेके आ रहा है, रोशनी लेके आ रहा है। अगर आप रात की तरफ मतलब होते हैं ना, अंधेरे के अंदर ही अंदर घुसे जा रहे थे, बट आपकी लाइफ में अब रोशनी आते हुए दिख रही है, ठीक है। आप dark night of the soul से गुजर रहे थे तो डेफिनेटली अब आपकी लाइफ में लाइट आते हुए दिख रही है। सो यस, आपको अगर बेबी न्यूज़ अगर मिल सकती है तो ऑफ कोर्स मुझे आप बताना ज़रूर ओके कमेंट सेक्शन में आकर कि यस मैम मुझे आ, हमारे यहाँ आसपास में ही बेबी हुआ है और हमें न्यूज़ मिल चुकी है। और I think यहाँ पे ये भी एनर्जी है कि आपके घर में खुशियाँ आने वाली हैं, किलकारियाँ गूंजने वाली है, कोई आपकी फैमिली में से भी प्रेग्नेंट हो सकता है। और जो चाहते हैं लोग, कपल्स यहाँ पे देख रहे हैं तो वो चाहते हैं प्रेगनेंसी, ठीक है, अपनी लाइफ में डेफिनेटली उनको प्रेगनेंसी मीन्स कंसीव होने की यहाँ पे एनर्जी है, कंसीव करते हुए दिख रहे हैं बहुत सारे लोगों के। यहाँ पे कुछ लोग फंक्शंस अटेंड कर सकते हैं, कोई ना कोई फंक्शन हो सकता है ओके, उनके आसपास किसी ना किसी घर में marriage पार्टीज हो सकती हैं। ये full moon से अगले full moon तक की रीडिंग है okay. So first pile crystal sale is live right now okay. अगर आपको कोई भी टाइप का क्रिस्टल ब्रेसलेट, पेंडेंट, ठीक है, रिंग लेनी है तो 15% सेल चल रही है क्रिस्टल्स के ऊपर ओके। एंड कोई भी क्रिस्टल आप ले सकते हो, ठीक है, 15% डिस्काउंट पे आपको मिलेंगे। अब 10 दिन तक सेल चल रही है ओके। I think आज है सेवनटीन, सॉरी एटीन है ना, सॉरी सेवनटीन ही है आज ओके। सो यस 27 या 30 तक आपकी ये सेल चल रही है। सो आपको अगर कोई भी क्रिस्टल ब्रेसलेट पेंडेंट लेना है सो 15% सेल पे आपके लिए यहाँ पे जाएगा, ठीक है। सो एनीवेज ये थी आपके लिए इन्फॉर्मेशन ओके। सो यस, यहाँ से टैरोट के थ्रू सबसे पहले तो आपके लिए देखेंगे क्या ही एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए। सबसे पहला कार्ड फोर ऑफ स्वॉर्ड्स है यहाँ पे ओके जी। हैंगमैन है यहाँ पे okay, great. Queen of pentacles card की एनर्जीज है यहाँ पे। फोर ऑफ कप्स कार्ड की एनर्जीज है ओके जी। एस ऑफ पेंटिकल्स है यहाँ पे, nice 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 nice. And the last card is magician. Wow, amazing energies are there. So guys यहाँ पे आपकी लाइफ में क्या होने वाला है, बॉटम ऑफ डेक है यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स कार्ड की एनर्जीज। मिडिल एनर्जीज क्या है यहाँ पे, the emperor card okay. So यहाँ पे सबसे पहले तो गाइस आपकी लाइफ में क्या होने वाला है ये देख लेते हैं, है ना। full moon यहाँ पे आपकी ज़िंदगी में क्या ही लेके आ रहा है गाइस। सबसे पहले तो मुझे जो दिख रहा है वो है आपकी लाइफ में अगर आप हीलिंग चाहते थे अपनी लाइफ में, आप हील होते हुए दिख रहे हो, बहुत अच्छे से हीलिंग होते हुए दिख रही है आपकी ओके। और यस, अगर आप चाहते थे कि आप किसी हर्ट से गुजर रहे हो बहुत टाइम से, है ना, उससे बाहर निकलना, तो उस हर्ट से आप लोग बाहर निकलते हुए दिख रहे हो ओके।
एंड यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है कुछ लोग स्टक थे अपनी लाइफ में, किसी सिचुएशन में, किसी चीज़ में फंसे हुए थे बहुत टाइम से। यस, वो लोग उस सिचुएशन से, उस चीज़ से निकलते हुए दिख रहे हैं। आप बहुत धीरे धीरे नॉलेज गेन किए हो उस सिचुएशन के बारे में कि वो मेरे लिए गलत थी, बट हाँ आप बहुत अच्छे से राइट टाइम से बाहर निकल गए हो उस सिचुएशन से, और या फिर इस full moon के बाद आप निकल जाओगे। कोई स्टक एनर्जी में आप फंसे हुए थे, ठीक है। जैसे मैंने बोला अंधेरा छाया हुआ था आपकी लाइफ में, अब आपकी लाइफ में रोशनी आने वाली है, ओके। और यहाँ पे गाइस कुछ लोग कुछ सिचुएशंस ऑप्शंस में फंसे हुए थे कि इनमें से कौन सी चूज़ की जाए ऑप्शन। आपके सामने पहले भी ऑप्शंस थी बट आपको वो पसंद नहीं आई या आपने उनको चूज़ ही नहीं किया है। अब यूनिवर्स एक ऑप्शन आपको भेजने वाले हैं, ठीक है। ये जॉब ऑफर हो सकती है, करियर में कोई ऑफर हो सकती है आपको, लव ऑफर हो सकती है, ठीक है, या marriage के लिए ऑफर्स हो सकती हैं। आपको पसंद नहीं आई पहले वाली ऑफर्स, बट हाँ अभी जो ऑफर आने वाली है आपकी ज़िंदगी में वो गाइज यूनिवर्स की तरफ से भेजी जा रही है। और यस, एस ऑफ कप्स का काम करने वाली है, आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स लेके आ रही है लव लाइफ में, ओके। आप लोगों की तरफ कोई पर्सन आ रहे हैं जो आपकी तरफ इमोशनली अपना कप देते हुए दिख रहे हो, ये यूनिवर्स की तरफ से भेजे जा रहे हैं। आपकी मांग हो सकती है कि मुझे कोई पर्सन दिए जाए यूनिवर्स प्लीज़, मैं अकेला फील कर रहा हूँ या अकेली फील कर रही हूँ और I want someone in my life, okay. So yes, आपकी तरफ कोई ना कोई यहाँ पे आ रहा है, ओके। कुछ लोग तो यहाँ पे अपनी लाइफ में पैसा अनएक्सपेक्टेड मनी को लाइक मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हैं, तो यस आपकी लाइफ में अनएक्सपेक्टेड मनी भी रिसीव होते हुए दिख रहे हैं। कोई रिलेटिव आ सकता है, एकदम से वो पैसे पकड़ा के चला गया आपको, या फिर आपकी लाइफ में आपको चाहिए थे कुछ, मतलब लाइक फॉर एग्जांपल आपको एक अमाउंट चाहिए थी, उतनी चाहिए थी, बट आपको थोड़ी सी अमाउंट उससे ज़्यादा मिल गई, okay. So unexpectedly money earning की एनर्जी से यहाँ पे दिख रही है, ओके। एकदम से आपकी तरफ मनी आते हुए दिख रही है। Also new beginnings are there for you. ये सन कार्ड का माइनर अरकाना माना जाता है, ओके। सो यस, एकदम से आपकी लाइफ में शुरुआत होते हुए दिख रही है नई चीज़ों की, ओके। नए रिश्ते, नई चीज़ें यहाँ पे स्टार्ट हो रही हैं। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है, मैजिशियन है। सो यस, आप मैनिफेस्ट कर रहे हो अपनी बिजनेस को ग्रोथ, बिजनेस में ग्रोथ, ओके। सो बिजनेस को ग्रो करने में आप लोग, आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे हो बिजनेस में आपके ग्रोथ आए, एंड यस वो होते हुए भी दिख रहा है यहाँ पे। आप लोग चाहते थे आप एक अथॉरिटी पोजीशन पे बैठ जाओ, आप एक पोजीशन आपको मिल जाए, आप उसके ऊपर बैठ जाओ, यस वो आपको मिलते हुए दिख रही है, ठीक है। एंड ऑल्सो यहाँ पे मुझे ऐसा भी दिख रहा है कि आप लोग चाहते हो कि आपकी ज़िंदगी में कोई सोलमेट आए, और यस वो सोलमेट अब आने वाले समय में आ रहे हैं आपकी ज़िंदगी में। Don't worry, he is coming, okay, he she is coming, she will come, okay. So yes, यहाँ पे सीरियस यहाँ पे guys two of cups card है। सीरियसली मींस आपकी लाइफ में हंड्रेड परसेंट कोई सोलमेट आ रहा है, डोंट वरी, ओके। कोई ना कोई तो यहाँ पे आता हुआ आपके लिए दिख रहा है। और एम्परर कार्ड की एनर्जीज ये शो कर रही हैं कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में आ, कोई पर्सन है जो आ रहे हैं, कहीं ना कहीं वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी ले रहे हैं, बट हाँ कहीं ना कहीं आप लोग आ, आप वो पार्टनर जो है वो बहुत इगोइस्टिक है, थोड़े अड़ियल टाइप का नेचर है, ज़िद्दी हैं, गुस्से वाले हैं, ठीक है। या ऐसा भी हो सकता है आपके फादर फिगर बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं यहाँ पे, या आपके ससुर जी हो सकते हैं, आपके फादर हो सकते हैं, जो थोड़ा सा यहाँ पे लाइक होता है ना, बीच में आ सकते हैं इन सब चीज़ों के, ओके। सो एनीवेज यहाँ पे अच्छा ही टाइम दिख रहा है, बहुत अच्छे ये एनर्जीज दिख रही हैं मुझे, बहुत अच्छे कार्ड्स हैं। बस हाँ आप हील हो रहे हो पास से, आप अब नॉलेज गेन करते हुए दिख रहे हो, बहुत सारी चीज़ों के बारे में समझदार बनते हुए दिख रहे हो। आपकी तरफ कोई ऑफर आ रही है जिसको आप एक्सेप्ट करनी ही पड़ेगी अब, है ना, चाहे आप चाहो ना चाहो। सो, यहाँ से आपके लिए क्या एनर्जीज हैं, आप क्या अट्रैक्ट कर रहे हो गाइस। आप ना रीडिंग को अब लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना ऐसी ही अच्छी अच्छी रीडिंग्स देखने के लिए। एंड ऑल्सो पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर देना, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। आपके लिए राशि अगर मैं बताऊं तो वो है एरीज साइन इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए, ऑल्सो जेमिनाई और also Pisces sign. Taurus, Virgo, Capricorn is also important here and Leo. यहाँ पे जो मुझे दिख रहा है एंजल ऑफ बैलेंस, आप लोग अपनी लाइफ में ना बैलेंस बिठाते हुए दिख रहे हो, अपने करियर, अपनी marriage, अपनी लव लाइफ में, आप लोग अपनी पर्सनल लाइफ में, ठीक है, ये सब चीज़ों में आप लोग अपने बैलेंस बिठाते हुए दिख रहे हो इस टाइम। एंजल ऑफ बैलेंस की एनर्जीज हैं यहाँ पे। सो, यहाँ पे फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स की एनर्जीज भी आई हैं आपके लिए। सो yes, आपको कहा जा रहा है कहीं ना कहीं गाइस आपकी लाइफ में फाइनेंशियल इश्यूज आपको फेस करने पड़ रहे थे बहुत टाइम से, या आपकी तरफ आपका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा था, आपकी ग्रोथ नहीं हो पा रही थी। अब आपको कहा जा रहा है अपनी इंट्यूशन का यूज़ करो, आपकी तरफ ना कोई न्यू अपॉर्चुनिटीज़ भी आ रही हैं, सो उनको चूज़ करो। फाइनेंशियली आप इतने स्टेबल मुझे नहीं दिख रहे थे पास्ट में, ठीक है, बट अब आने वाले समय में अनएक्सपेक्टेड मनी रिसीव होना स्टार्ट हो जाएगी आपको, ओके। एंड कहीं ना कहीं गाइस आपकी तरफ कोई पर्सन आ रहे हैं जो बहुत ही ज़्यादा प्रोटेक्टेड हैं अपने खुद को लेकर, ठीक है, मीन्स अपने दिल किसी को नहीं देना चाहते हैं, बहुत केयरफुल है अपने बारे में, लाइक उन, उनको पास्ट में कुछ धोखे मिले होंगे, है ना, दैट्स वाई वो ऐसे बन चुके हैं, बट इट्स ओके।
आपको यहाँ पे उनको सपोर्ट करना होगा सो that, uh, like वो अपनी लाइफ में ये सब चीज़ें दिमाग से निकाल कर अपनी लाइफ में आपकी तरफ आ पाएँ, ठीक है, आपसे जुड़ पाएँ, आपकी वजह से उनकी लाइफ में चेंज आ पाएगा। ओके, सो यहाँ पे ये भी दिख रहा है आपकी वजह से वो अपनी पास्ट की चीज़ों को भूल पाएंगे अगर आप ऑनेस्टी के साथ उनके साथ आगे बढ़ते हो। एंड यहाँ पे ये आपके लिए फिफ्थ चक्र आर्केंजल गैब्रियल हैं। कहीं ना कहीं आपको थ्रोट चक्र ओपन करने की ज़रूरत है यहाँ पे अपना अपने लाइक होता है ना, मुझे ऐसा लग रहा है कि यस आप बातचीत नहीं कर पा रहे हो, आप खुलकर बोल नहीं पा रहे थे, ठीक है, अपनी बातों को। सो यस आप यहाँ पे आप लोग वो सब चीज़ें करते हुए दिख रहे हो, आप बातचीत करते हुए दिख रहे हो। अ, यहाँ पे आपके लिए गार्डन एंड द गेट की एनर्जीज हैं। सो कहीं ना कहीं गाइस मुझे ये शो कर रहा है कि आपकी लाइफ में आप लोग डोर ओपन करना चाहते हो किसी चीज़ का, मतलब आप जाना चाहते हो निकल कर कहीं बाहर, पर आप नहीं जा पा रहे हो बिकॉज यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कि कहीं ना कहीं आप अपने थिंकिंग में ही फंसे हुए हो बहुत टाइम से, ठीक है, आप सोच रहे हो बहुत सारी चीज़ें। सो यहाँ पे आपको कहा जाए सोचना कम करो और एक्शन लेना स्टार्ट करो। फोर्टी एट नंबर इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए, twelve number, thirteen number, forty four, forty four या फिर ट्रिपल फोर आपको बहुत दिख सकता है। Thirty number, three number, thirty nine number, twelve number. Guidance क्या है गाइस इस मून, full moon पे, ठीक है, पूर्णिमा के दिन पे क्या गाइडेंस है आपके लिए? Conclusions are within reach guys. Full moon eclipse है guys, I think lunar eclipse आ रहा है ना एटीन्थ ऑफ सितंबर को, परसों, कल, सॉरी कल, है ना। सो, कल लूनर इक्लिप्स है I think. So yes, so यहाँ पे full moon इक्लिप्स की एनर्जीज हैं। Wow, conclusions are within reach. So आपको कंक्लूजन्स मिलते हुए दिख रहे हैं बहुत सारी चीज़ों के। और new romantic cycle begins, new moon and Libra. So तुला राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। यहाँ पे आपके लिए है आपकी लाइफ में कोई न्यू रोमांस स्टार्ट होता हुआ दिख रहा है, नए पर्सन आते हुए दिख रहे हैं, रोमांटिक एनर्जीज यहाँ पे आते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। What do you need to release guys? It's negativity. Okay, so आपको क्या करने की ज़रूरत है, निकालने की ज़रूरत है अपनी ज़िंदगी से, वो है negativity. Okay, negative thoughts, negative affirmations. Okay, and yes, waning moon आए हैं यहाँ पे and luck is on your side. इतने अच्छे कार्ड्स हैं ना गाइज, लक आपके साथ है, है ना। एंड न्यू रोमांटिक साइकिल आपकी लाइफ में स्टार्ट हो रहा है, कंक्लूजन्स आपको मिलते हुए दिख रहे हैं। आप नेगेटिविटी को रिलीज करने के लिए आपको, और आपको क्या चाहिए गाइज अपनी लाइफ में?
जब आपकी लाइफ में लक ही आपके साथ आ गया तो आपको और कुछ सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। Okay, so new moon in Sagittarius और लिब्रा आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं इस लाइफ टाइम में। So yes, confidence is your key to success. Again new moon की एनर्जीज है, wow. So I think new moon बहुत इंपॉर्टेंट रहा होगा या फिर रहेगा आने वाले समय में। सो यस, कॉन्फिडेंस गाइस आपके सक्सेसफुल बनने का राज बन सकता है। ओके, कॉन्फिडेंस अगर आप रखोगे अपने अंदर, कॉन्फिडेंट रहोगे, डेफिनेटली आप सक्सेसफुल हो जाओगे। सो, यहाँ पे गाइस आपके लिए अब लास्ट में हम गाइडेंस ले लेते हैं। ओके, ये जो full moon है ये कौन सी गाइडेंस लेके आ रहा है आपकी ज़िंदगी में? ओके, वॉइस ऑफ ट्रूथ, सच बोलो गाइस, सच का साथ दो। जॉन ऑफ आर्क, अगर आप झूठ बोलते हो या झूठ बोलना आपको लगता है कि अच्छी चीज़ है जहाँ आपके लिए सही है, नहीं, झूठ मत बोलो, सच बोलो, सच का साथ दो। Stand strong, focus on your purpose, release a fear of persecution and speak your truth. Fear है जो आपके अंदर गाइस पर्सिक्यूशन का, उसको बाहर निकालो एंड सच बोलना स्टार्ट करो एंड अपने पर्पस के ऊपर फोकस करो। Wow, Krishna ji is here guys, आपकी रीडिंग में आए हैं भगवान कृष्ण। सो अपना डिवोशन शो करो उनको, अपनी लाइक भक्ति शो करो एंड यस वो आपके बहुत टेस्ट लेंगे। ओके, ट्रस्ट करो अपनी स्पिरिचुअल गाइडेंस के ऊपर एंड आपकी जो कमिटमेंट है वो रिकॉग्नाइज की जाएगी। आपको टेस्ट किया जाएगा, देन आपकी जो कमिटमेंट है वो देखी जाएगी, रिकॉग्नाइज की जाएगी, उसका टेस्ट होगा and you are loved unconditionally. So आपको कृष्ण जी बहुत सारा प्यार भेज रहे हैं अनकंडीशनली। यहाँ पे है love and acceptance, again hope रखिए गाइस मन में। Okay, so yes, love is yours, recognise your divine worth. Recognise करो गाइस अपनी डिवाइन वर्थ को, चूज करो लविंग थॉट्स अपनी लाइफ में। ओके, सो यहाँ पे गाइस लेडी पोर्शिया आए हैं अगेन। यहाँ पे आपको डिवाइन ऑर्डर मिलता हुआ दिख रहा है कहीं ना कहीं। Do what you feel is right, आपको जो सही लगता है वो करिए, आपको ये बोला जा रहा है। An important lesson is unfolding, so आपके लिए ज़रूरी लेसन्स यहाँ पे अनफोल्ड होते हुए दिख रहे हैं, कुछ ज़रूरी चीज़ें यहाँ पे अनफोल्ड हो रही हैं। ओके, लास्ट है यहाँ पे bottom of deck holy amethyst की energies. Guys amethyst crystal purchase कर सकते हो आप, रिंग पेंडेंट जो भी मुझसे भी अगर लेना है। वैसे भी गाइस सेल जारी है। ओके गाइस, मैंने फिर से बताना भूल गई स्टार्टिंग में। So sale is right now, मतलब आपको सेल स्टार्ट है, 15% पे क्रिस्टल्स आपको दिए जा रहे हैं इस टाइम। ओके, 15% डिस्काउंट आपको दिया जा रहा है क्रिस्टल्स के ऊपर। सो यहाँ पे एमेथिस्ट है आपके लिए, holy amethyst, divine alchemy.
Move beyond current challenges, focus on what you desire. जो भी आपकी इच्छा है गाइज वो करो, आपकी डिज़ायर क्या है उसके ऊपर फोकस करो, फॉलो करो उस चीज़ को, ठीक है। Anyways guys, like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, सो अभी के लिए इतना ही guys. Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys. So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे आप सभी लोग सेकंड पाइल। सो गाइस, अगर आपकी नेम के इनिशियल्स हैं इनमें से A I L P C K R D N V G T X, तो आपके लिए सेकंड पाइल थी। ओके, या आपने गाइस आपके अपने लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स कार्ड को पिक किया, मीन्स आपको ये कार्ड अट्रैक्ट कर रहा था, आप क्यूरियस थे इसको जानने के बारे में। ओके, सो यस, आपके लिए जो full moon है ये क्या लेके आ रहा है, वैसे भी आज श्राद्ध स्टार्ट हो रहे हैं। ओके, आई होप आप अपने एंसेस्टर्स को खुश कर पाओ इस साल, एंड यस वो भी आपको खुश करेंगे ब्लेसिंग्स के रूप में। So yes, four of wands card show कर रहा है कहीं ना कहीं ये full moon आपकी लाइफ में marriage अट्रैक्ट कर रहा है। कुछ लोग यहाँ पे चाहते हैं marriage uh, के लिए, ओके, marriage चाहते हैं वो लोग। एंड यस, या तो आप उसके बारे में बातें कर रहे हो शादी के बारे में अपने, या फिर कुछ ना कुछ तो यहाँ पे marriage के बारे में होती हुई दिख रही हैं बातें। ओके, या तो रिश्ता हो रहा है कोई, या फिर कुछ तो marriage के बारे में यहाँ पे हो रहा है। ओके, रिश्ता है या फिर रिश्ता आ रहा है या बातें हो रही है, रीडिंग ले रहे हो आप किसी से marriage के लिए। ओके, सो यहाँ पे ऐसी कुछ एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं। ओके, और यस, ये बेस्ट टाइम भी रहेगा रीडिंग लेने का। ऑफ कोर्स full moon की एनर्जीज होती हैं तो बहुत बड़ी एनर्जीज पाई जाती हैं, आपको भी पता ही है। मतलब इस टाइम पे एनर्जीज बहुत ज़्यादा हाई रहती हैं, हाई वाइब्रेशंस रहती हैं इस टाइम लोगों को। यहाँ तो जो जिनको ना थोड़ा सा लाइक सैटर्न मून का जिनका कॉम्बिनेशन रहता है उनको बहुत डिफ़िकल्टी होती है इस टाइम। या फिर शनि की राशि में चंद्रमा चला गए, चंद्रमा की राशि में शनि चले गए, तो शनि चंद्रमा, ओके। सो एनीवेज, यहाँ पे guys four of wands card है तो ऑफ कोर्स शादी, किसी की शादी अटेंड कर सकते हो या शादी की न्यूज़ आपको मिल सकता है, किसी की ने शादी कर ली है, या फिर marriage के बारे में यहाँ पे बहुत बातें हो रही हैं। आपकी लाइफ में स्टेबिलिटी आ रही है, आप स्टेबल फील करने वाले हो सेकेंड पाइल। ओके, बहुत अच्छी एनर्जीज यहाँ पे आपके लिए दिख रही हैं, स्टेबिलिटी, आपकी लाइफ में खुशियाँ आ रही हैं यहाँ पे। ओके, जो भी लोग घर परचेज करना चाहते थे अपने लिए, मतलब हाउस परचेज कर रहे हो आप, ठीक है, तो डेफिनेटली गुड न्यूज़ है आपके लिए। आपका दिमाग अब बन जाएगा कि यह सब तो लेना ही है, यही हाउस लेना है, आपने सोच लिया है माइंड में, या कुछ लोग एंट्री कर रहे हैं उस हाउस में, ठीक है।
Crystal sale is live right now. Okay, अगर आपको कोई भी टाइप का क्रिस्टल ब्रेसलेट, पेंडेंट, ठीक है, रिंग लेनी है तो 15% सेल चल रही है क्रिस्टल्स के ऊपर। ओके, एंड कोई भी क्रिस्टल आप ले सकते हो, ठीक है, 15% डिस्काउंट भी आपको मिलेंगे। अब 10 दिन तक सेल चल रही है। ओके, आई थिंक, uh, आज है सेवनटीन, सॉरी एटीन है ना, सॉरी सेवनटीन ही है आज। ओके, सो यस 27 या 30 तक आपकी ये सेल चल रही है। सो आपको अगर कोई भी क्रिस्टल ब्रेसलेट पेंडेंट लेना है सो 15% सेल पे आपके लिए यहाँ पे जाएगा, ठीक है। सो एनीवेज, uh, ये थी आपके लिए इन्फॉर्मेशन। ओके, सो यहाँ से क्या एनर्जीज है ये देख लेते हैं। full moon आपके लिए क्या एनर्जीज लेके आ रहा है guys. Two of pentacles card है यहाँ पे। ओके, आई होप आपको रीडिंग पसंद आए एंड आपसे मैच हो ये रीडिंग। टू ऑफ पेंटिकल्स है, पेज ऑफ स्वॉर्ड्स कार्ड की एनर्जीज है यहाँ पे, क्वीन ऑफ, एक तरह से क्वीन है, क्वीन की एनर्जीज। ओके, एम्प्रेस कार्ड है यहाँ पे। ओके, लवर्स है यहाँ पे। Great, I don't know why I am saying queen of pentacles, मैं कहने वाली थी बट मैं वहाँ रुक गई। यहाँ पे नाइट ऑफ पेंटिकल्स है। ओके जी, लास्ट कार्ड है page of pentacles, bottom of deck, nine of pentacles, bottom of middle of the deck, sorry, four of pentacles, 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 pentacles. Okay, चारों ही कार्ड सीरियस, लास्ट वाले पेंटिकल्स क्या है तो बोलना भी मुश्किल हो जाता है इतना सारा। एनीवेज, यहाँ पे गाइस आपके लिए टॉरस साइन इंपॉर्टेंट होता है, जेमिनाई साइन इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे अभी मुझे 333 मीन्स ट्रिपल थ्री, कैमरा में दिखा, तो ट्रिपल थ्री की एनर्जीज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। ओके, सो यहाँ पे सबसे पहले क्या एनर्जीज आ रही हैं, आप क्या अट्रैक्ट कर रहे हो अपनी लाइफ में इस, अ, full moon पे? कन्फ्यूज़न। सबसे पहले तो आप इस टाइम बहुत कंफ्यूज हो किसी सिचुएशन को लेके, किसी चीज़ को लेके आप बहुत कंफ्यूज दिख रहे हो यहाँ पे। Okay, four of pentacles card है, कहीं ना कहीं यहाँ पे आपकी लाइफ में मुझे ऐसा दिख रहा है कि आप लोग डिसीज़न नहीं ले पा रहे हो अपनी लाइफ में, है ना आप लोग। एंड यस, यहाँ पे आप अपने कंफर्ट जोन में भी बैठे हुए हो। आपको कहा जा रहा है अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो कि अगर आपको चाहिए कंफ्यूजन नहीं चाहिए आपको अपनी ज़िंदगी में, आप इस कंफ्यूजन से निकलना चाहते हो, डेफिनेटली आपको कहा जा रहा है यस अपनी लाइफ में अपने कंफर्ट को छोड़ के आगे बढ़ो, कंफर्ट को छोड़ के अपनी लाइफ में आ, मतलब होता है ना आगे की सीट पकड़ो अपनी लाइफ में। लाइक आप घर पे बैठे रहते हो, ठीक है, आप चाहते हो आप पैसा कमाना है, हाँ घर से भी कमा सकते हो, बट हाँ आपको बाहर निकलना पड़ेगा, अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करना पड़ेगा। देन आफ्टर दैट आपको वो ऑफर्स अगर ग्रैब करोगे तभी आप उस चीज़ों को यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो अपनी लाइफ में। कहीं ना कहीं यहाँ पे ना दो पेजेस की एनर्जीज आई हैं, तो सॉरी। सो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में ये दिख रहा है, आप बहुत सारी चीज़ें चेक करते हुए दिख रहे हो, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत सारी आ रही है, अपॉर्चुनिटीज़ को चेकआउट कर रहे हो, ठीक है, कि यस ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, अब आपके ऊपर है आपको क्या चूज़ करना है, है ना। तो यस आपकी लाइफ में कोई ऑफर्स भी आ सकती हैं, ऑफर्स भी आप लोगों को मिल सकती हैं, फाइनेंशियल ऑफर हो सकती है कोई, ठीक है। एंड यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कुछ लोग यहाँ पे ग्रो कर रहे हैं अपनी लाइफ में, ग्रोथ होने वाली है आपकी ज़िंदगी में, ओके, because यहाँ पे एम्प्रेस कार्ड भी ग्रोथ का ही दिख रहा है। पेज से नाइट की तरफ जाना तो वो भी एक तरह से ग्रोथ कार्ड ही है, ग्रोथ की ही एनर्जीज हैं। सो यस ग्रो करते हुए दिख रहे हो आप अपनी लाइफ में, पेज से नाइट की तरफ जाते हुए दिख रहे हो। एंड यस फाइनेंशियल इश्यूज जिनको भी गाइज यहाँ पे सहने पड़ रहे थे तो वो फाइनेंशियल इश्यूज धीरे धीरे आपके ख़त्म हो जाएंगे। एंड ऑल्सो अगर आपके love लाइफ में आपको इश्यूज देखने को मिल रहे हैं तो आपकी love लाइफ में यहाँ पे इश्यूज आपके सॉर्ट होते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। आपके love लाइफ में एंजल प्रोटेक्शन आपको प्रोवाइड की जा रही है। ऑल्सो यहाँ पे आपके लिए आ, सन की एनर्जीज इंपॉर्टेंट होती है, न्यू बिगनिंग्स आते हुए दिख रहे हैं, एंजल प्रोटेक्शन आपको इस रिश्ते को दिख रही है, मुझे एंजल्स प्रोटेक्ट करते हुए दिख रहे हैं इस रिश्ते को, okay. And also guys nine of pentacles card show कर रहा है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में फाइनेंशियली ग्रो कर रहे हो आप, ठीक है। फाइनेंशियली मीन्स आपका बैंक अकाउंट यहाँ पे बढ़ने वाला है, आपके अकाउंट की ग्रोथ होते हुए दिख रही है यहाँ पे, ओके। नाइन ऑफ पेंटिकल्स के थ्रू ये भी देखा जा रहा है कि आपके बिजनेस में यहाँ पे आपको ग्रोथ देखने को मिलने वाली है। यहाँ पे अगर आपका बिजनेस ग्रो करे तो आपको कहा जा रहा है थोड़ा सा डोनेशंस भी करना स्टार्ट करो, डोनेट करना सीखो, ओके। कुछ अमाउंट सिक्स के सिक्स या थ्री के रिगार्डिंग आपको यहाँ पे डोनेट करने के लिए बोला जा रहा है, donations, okay. Like extra amount इतनी दो किसी को। यहाँ पे अगर आप किसी को अमाउंट कुछ दे रहे हो ना तो उसमें कुछ छः नंबर ऐड करो या फिर तीन नंबर ऐड ज़रूर करो, ठीक है। और यहाँ पे प्रेगनेंसी दिख रही है गाइस, कुछ लोग यहाँ पे अपना प्रेगनेंसी के ऊपर भी फोकस कर रहे हैं, ठीक है, अपने पार्टनर के साथ। तो अगर आप किसी रिलेशनशिप में हो, प्रेगनेंसी को अगर आप नहीं एक्सपेक्ट करना चाहते हो तो of course use protection, okay. And यहाँ पे ये एनर्जीज हैं, ओके, आपके लिए। बाकी यहाँ से देख लेते हैं, ओके, कौन सी एनर्जीज आप लोग एक्सपेक्ट करना चाहते हो, ये आना चाहता है आपके लिए कार्ड, ओके जी। आपकी लाइफ में ना love आ रहा है गाइस, कोई पर्सन आते हुए दिख रहे हैं जो आपकी लाइफ में आना चाहते हैं, ओके। या तो आप love लाइफ के बारे में भी स्ट्रेस में हो या तो आपकी लाइफ में कोई है ही नहीं, आप अपने फुल अपने हार्ट को प्रोटेक्ट करके रखे हुए, आप चाहते हो कोई पर्सन आपकी लाइफ में आए बट वो नहीं आ रहा है, है ना।
Action is important here guys. कुछ भी आप करना चाहते हो अपनी लाइफ में, इस full moon पे एक्शन लीजिए, ठीक है। आपके तरफ कोई आता हुआ दिख रहा है, डेफिनेटली आ रहा है कोई ना कोई, ठीक है। एक्शन इज़ इम्पॉर्टेंट हियर। या तो आपको एक्शन लेने की ज़रूरत है या आपकी लाइफ में कोई एक्शन ले रहा है। See this romance is here. आप किसी रिलेशनशिप में हो गाइस, जो भी लोग रिलेशनशिप में, बहुत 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 अच्छा टाइम आता हुआ दिख रहा है आपके रिलेशनशिप के लिए। अगर जो भी लोग सिंगल हैं वो लोग चाहते हैं आपकी लाइफ में कोई पार्टनर आए, यस यस यस, पार्टनर आता हुआ दिख रहा है आपकी लाइफ में। वो थोड़ा सा भी ट्रैवल कर रहा है, ठीक है, और वो यस बहुत जल्द यहाँ पे आता हुआ दिख रहा है आपकी तरफ। एंड आपके लिए फर्स्ट चक्र आर्केंजल माइकल की एनर्जीज आई हैं। सो यस, आपका जो बेस चक्र है ना, रूट चक्र आपका, वो यहाँ पे ओपन अप होता हुआ दिख रहा है। एंड uh, यस, आपकी लाइफ में अगर कोई फाइनेंशियल इश्यूज चल रहे थे वो यहाँ पे सॉर्ट आउट होते हुए दिख रहे हैं। ओके, कहीं ना कहीं जर्नी की एनर्जीज हैं आपकी लाइफ में, यहाँ पे ट्रैवलिंग की भी एनर्जीज दिख रही हैं। फॉरेन ट्रैवल हो सकता है, चाहे यहाँ पे कहीं भी आप ट्रैवल करो, बट यस आने वाले कुछ टाइम में, मतलब नेक्स्ट full moon तक आप कहीं ना कहीं ट्रैवल करते हुए दिख ही रहे हो मुझे। और कहीं बैग उठाए और चले गए, ठीक है, एकदम से घूमने के लिए, घूमने का प्लान बना लिया, और यस ये सब चीज़ें होते हुए दिख रही हैं। आपके लिए रोमांस के डोर्स ओपन हो रहे हैं, रोमांटिकली आपकी लाइफ में कोई ना कोई पर्सन आ रहे हैं। ओके, आपके दिल के दरवाज़ा खुलने वाला है और यस चाबी जो है उनके हाथों में है। और यस अब आप चाहे आपका हार्ट चक्रा क्लो ओपन नहीं था, ठीक है, क्लोज अप था, वहाँ पे क्लोज था, उसको ओपन अप करने के लिए आपके लिए कोई ना कोई भेजा जा रहा है। ओके, आपका दिल खुल रहा है यहाँ पे, मतलब होता है ना, हार्ट चक्रा आपका हील हो रहा है, ओपन अप होता हुआ दिख रहा है। सेवनटीन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, eight number, forty nine number, thirteen number, thirty three, two, thirty five, fifty one, six, eight, और ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। एट एट नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, या फिर six six number. Okay, triple six और triple eight number is important for you. आपकी हीलिंग होते हुए दिख रहा है। मैंने सबसे पहले ही आई थिंक कार्ड हीलिंग का ही है, आई थिंक, है ना, इसके जस्ट नीचे। यस नहीं, वो फर्स्ट पाइल में था। ओके, वो शायद मैसेजेस, मैसेज फर्स्ट पाइल का यहाँ पे कोई है, ठीक है। जो भी लोग सेकंड पाइल देख रहे हैं, फर्स्ट पाइल वाले, तो गाइस आपकी लाइफ में हंड्रेड परसेंट हीलिंग के चांसेस यहाँ दिख रहे हैं। और अगर आप भी चाहते हो हील होना तो सेकंड पाइल आप भी हील होते हुए दिख रहे हो। ओके, सो आपके लिए जो full moon है ये क्या एनर्जीज लेके आ रहे हैं, क्या आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो अपनी लाइफ में?
Okay, look at the bigger picture. So आपको कहा जाए थोड़ी सी बड़ी पिक्चर की तरफ देखना स्टार्ट करो, ठीक है। अगर आप छोटा सोचते हो थोड़ा बड़ा सोचना स्टार्ट करो। full moon इन सेजिटेरियस की एनर्जीज आई हैं यहाँ पे, ओके। और अफेयर क्लाइमैक्स अप्रोचेस, सो आपकी लाइफ में क्लाइमैक्स आता हुआ दिख रहा है। full moon इन एरीज की एनर्जीज हैं, ओके। सो गाइस क्लाइमैक्स आ रहा है आपकी लाइफ में, okay. Your commitment is being tested guys. So आपकी कमिटमेंट यहाँ पे टेस्ट की जा रही है। आप कितने कमिटेड हो किसी काम को करने में, किसी चीज़ को करने में, चाहे वो रिलेशनशिप में आप कितने कमिटेड हो, वो यहाँ पे सब कुछ चेकआउट किया जा रहा है। फर्स्ट क्वार्टर मून की एनर्जीज हैं। लास्ट कार्ड है यहाँ पे, the your dreams need a practical plan, okay. So आपके जो भी सपने हैं वो प्रैक्टिकल प्लान की उनको ज़रूरत है। इस टाइम पे आपको प्रैक्टिकली सब कुछ उनके बारे में करना पड़ेगा। मतलब आपके जो भी ड्रीम्स है, फॉर एग्जांपल आपका ड्रीम है कुछ लाइक आईएएस बनना, उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको? स्टडी, है ना। स्टडी क्या है, उसके लिए प्रैक्टिकल प्लानिंग करनी होगी कि यस ये करना है, फिर ये करना है, ये करना है, ठीक है। सो यस ये इंपॉर्टेंट है। टॉरस की एनर्जी है, full moon in Taurus, okay, full moon in Sagittarius है यहाँ पे। What do you need to release guys? It's a negativity. So waning moon की एनर्जीज है, नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव चीज़ें यहाँ पे आपको रिलीज करने के लिए कहा जा रहा है इस full moon पे। कुछ बड़ा सोचो, आपको ये कहा जा रहा है, बड़ा, ओके। जो आपको लगता है कि शायद आपके लिए नहीं है, बट हाँ वही आपके लिए है, ओके। सो मदर मैरी आई हैं, लव एंड पीस के ऊपर फोकस करने के लिए कहा जा रहा है। Let go of the need to be right guys, let go करो अगर आपको लगता है कि यस वहाँ पे सही है लेट गो करना, एंड चूज़ करो पीस को, लड़ाई झगड़ा माफ़ करो एंड आगे बढ़ो, ठीक है। मदर हीलिंग आपके लिए पॉसिबल है इस टाइम पे, जो भी लोग चाहते हैं मदर हीलिंग करना अपनी, ठीक है, तो यस आपके लिए मदर हीलिंग यहाँ पे पॉसिबल है। लेडी पोर्शिया आई है, डिवाइन ऑर्डर की एनर्जीज है, सो आपको ऑर्डर मिलता हुआ दिख रहा है डिवाइन की तरफ से। बाकी गाइस रीडिंग को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड गाइस सेल लाइव है, सेल आपके लिए स्टार्ट हो चुकी है, आपको अगर नहीं पता है तो यस क्रिस्टल्स के ऊपर सेल चल रही है, ओके, फिफ्टीन परसेंट सेल है, थर्टी डेट तक आपके लिए सेल है ये, थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक, ओके। फेस्टिव सेल है ये आपके लिए, तो यस कोई भी टाइप का क्रिस्टल आपको ब्रेसलेट, रिंग, पेंडेंट आपको लेना है तो आप ले सकते हो, पंद्रह परसेंट सेल पे चल रहा है, ओके। सो यस लेडी पोर्शिया है यहाँ पे, सो आपको डिवाइन ऑर्डर मिल रहा है गाइस, इंपॉर्टेंट लेसन आपकी लाइफ में अनफोल्ड होते हुए दिख रहे हैं।
सो यस, आपके लिए यहाँ पे आइसिस गॉडेसेस भी आई हैं। सो ये तो शो कर रही हैं कहीं ना कहीं मैजिक आपकी लाइफ में होने वाला है, मैनिफेस्ट कर रहे हो आप मैजिक को। Your dreams, visions and goals are becoming reality. Stay focus. So आपको अपने ड्रीम्स को, विजन्स को, गोल्स को रियलिटी में कन्वर्ट करने की यहाँ पे ज़रूरत है। ओके, सो अगर आप चाहते हो ये सब चीज़ें करना तो यस, फोकस रहिए अपनी लाइफ में। पॉल द वेनेशियन की एनर्जीज हैं। Experiencing grace, share your gifts with grace, waves of inspiration and love are coming to you. So आपकी ज़िंदगी में यहाँ पे लव आता हुआ दिख रहा है, वेव्स आते हुए दिख रहे हैं इंस्पिरेशन की। ओके, शेयर करिए अपने गिफ्ट्स को ग्रेस के साथ। एंड यस, सैरोनोसिस आए हैं यहाँ पे। ओके, सो लाइफ फोर्स की energies, express your driving passion. So आपको कहा जा रहा है अपनी लाइफ में ड्राइविंग पैशन को एक्सप्रेस करने की कोशिश करो। Sensual and sexual powers are increased. So आपकी जो सेंशुअल पावर्स हैं, जो सेक्सुअल पावर्स हैं, वो इंक्रीज होते हुए दिख रहे हैं। उनको कंट्रोल करके अपनी लाइफ में किसी अच्छी जगह पे लगाओ इन एनर्जीज को। ओके, सो यस गाइस, आप ओवर पैशनेट होते हुए दिख रहे हो चीज़ों के लिए आने वाले समय में। सो एनीवेज, ये full moon कैसा रहेगा रहा है आपका गाइस, ज़रूर बताना आपसे मैच हुई है नहीं रीडिंग। बाकी गाइस लाइक कर दो इस रीडिंग को, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। क्रिस्टल्स अगर आपको बाय करना है तो भी आप कर सकते हो, 15% सेल चल रही होगी। सो एनीवेज गाइज, अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys.